दोस्त क्या हो अगर मैं आपसे कहूँ कि आप भी time travel कर सकते हों हाँ मुझे पता है कि आप लोग से अभी इस सर्फ एक ही आवाज निकल रही है क्या भे पागल है क्या तू तो हाई मैं हूँ टून कार और मैं आज आप लोगो time travel को लेकर कुछ ऐसे facts के बारे में बताऊंगा जिनने जानकर आप लोग बोरोगी कि वाव व्यार ऐसा भी होता है तो guys बाद ये है कि 19-20 सतक से पहले time travel सिर्फ कहानियों में ही अच्छी लगती थी लेकि 19-50 सदी के महान साइंटिस्ट Albert Einstein ने सबके सामने की एक theory रखा जिसका नाम है theory of special relativity According to this theory, space और time एक दूसरे के साथ relatively connected है मतलब अगर space में किसी एक जगा एक घंटा बीता है तो जरूरी नहीं कि space में किसी दूसरी जगा भी एक घंटा ही बीता होगा और अगर सीधी भाशा में बोलू तो time अपने आपको slow और fast कर सकता है Einstein ने ये भी बताया कि अगर कोई object light की speed से travel करता है तो उस object के लिए time slow हो जाता है और light की speed है लगबग 2,99,792 km per second मतलब कि अगर आप इस speed से धर्ती से मून तक जाना चाते तो आपको time लगता सिर्फ 1,5 seconds तो अगर किसी तरह आप अपने अंदर इंतना speed ला पाओ तो आप time travel कर सको होगे मालू की spaceship है जो कि light के 99.5% की speed से मतलब कि almost light की equal speed से travel कर पाता है और आप 15 साल की उमर में उस spaceship में चड़के 5 साल तक space में travel करते रहते हो तो 5 साल बार जब आप धरती पे आओगे तो देहोगी 50 साल बीच चुके होगे आपके same age के सारे दोस 65 साल के बूड़े हो गया होगे जहां आपकी ये सिर्फ 20 साल ही हुई होगी तो चलो ये तो होगी future में जाने की बात लेकिन अगर आप past में जाना चाते हो तो आपको एक tunnel के through जाना पड़ेगा और मज़े की बात तो ये है कि वो tunnels आपके आसपास ही कहीं है और scientist ने इन tunnels का नाम दिया है wormholes wormholes एक ऐसी चीज है जो इस universe के किसी एक time को दूसरे किसी time से जोडता है सायद आपके आसपास ही कहीं एक wormhole है जहां अगर आप घुश जाते हो तो आप 2019 से सीधा 1914 में चले जा सकते हो जहांकि दुनिया में first world war चल रहा हो है लेकिन दिक्कत तो यह ब्रो कि वो wormholes इतने चोटे हैं कि उसमें एक आदमी तो छोड़ो एक छोटी सी चीटी भी नहीं घुश पाएगी मतलब यह तो इतना चोटा है कि हमारे आजपास होते हुए भी हम इसे नहीं देख पाते साइन्टिस्ट यह imagine कर रहे हैं कि अगर किसी तरह इन वामholes को ढूंड कर इने बढ़ा किया जाए तो लोग आराम से past में जा पाएगे और साइन्टिस्ट यह भी होप कर रहे हैं कि 2050 के बाद ऐसी टेकनलोजी आविशकार हो जाएगी जिसे लोग टाइम ट्रेवल कर पाएंगे लेकिन यह टाइम ट्रेवल करना बहुत ही महगा होगा सिर्फ कुछ गिने चुने लोग ही टाइम ट्रेवल कर पाएंगे जिलोग के पास फालतु के बहुत पैसे होंगे वो लोग और हाँ अगर आप मैंसे कोई टाइम ट्रेवल करता है ना तो 2019 में आके मुझे ठैंक यू जरू बोल जाना ठीक है अभी के लिए अगर वीडियो पसा है तो लाइक कर देना और कॉमेंट करके बताओ कि किसे टाइम ट्रेवल करना है और शेर कर देना यह वीडियो को और अगर चैनल पे ना आया हो तो सब्सक्राइब कर दो मैं ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो लाते रहता हूं